नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको लेमन कॉफ़ी के बारे में बताने वाले हैं। सोशल मीडिया पर इन दिनों एक नया weight loss ट्रेंड सामने आया है, जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि ब्लैक कॉफ़ी में नींबू का रस मिलाकर पीने से जल्दी वजन कम करने में मदद मिलती है। लेकिन क्या वाकई ब्लैक कॉफ़ी और नींबू का कॉम्बिनेशन वजन घटाने में मददगार है? तो आइए जानते हैं। कॉफ़ी और नींबू दोनों में कई पोषक तत्व होते हैं और इसके सेवन से आपको अलग अलग तरह के फायदे मिलते हैं। वजन कम करने में भी आप दोनों चीज़ों का सेवन कर सकते हैं। कॉफ़ी में कैफीन होता है जो मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करता है और मूड को अलर्ट करता है। इससे लंबे समय तक आपका पेट भरा हुआ रहता है, आप बार बार नहीं खाते और एक्स्ट्रा कैलोरी लेने से आप बचते हैं। नींबू भी विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट का अच्छा सोर्स होता है जो फ्री रेडिकल डैमेज से आपको बचाता है। ये दोनों चीज़ें हेल्दी है, लेकिन दोनों में से कोई भी चीज़ वजन घटाने का जादुई तरीका नहीं है। कॉफ़ी में नींबू मिलाकर पीने से आपको भूख कम लगेगी और मेटाबॉलिज्म बूस्ट जरूर होगा, लेकिन फैट बर्न करने में ये बेहद कारगर होगी। इसका कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है। वजन कम करने के लिए आपको कई और बातों का ख्याल रखना होगा और लाइफ स्टाइल से जुड़ी आदतों में बदलाव लाना होगा। वजन कम करने में कितनी कारगर है कॉफ़ी? कई स्टडीज में ये बात सामने आई है कि कॉफ़ी पीने से वजन कम करने में मदद मिलती है, लेकिन कॉफ़ी में दूध और चीनी न मिलाएं, इससे आपको फायदा नहीं मिलेगा। कॉफ़ी में कैफीन, थियोब्रोमाइन, थियोफाइलिन और क्लोरोजेनिक एसिड जैसे तत्व होते हैं जो वजन कम करने में मददगार है। नींबू बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है, साथ ही डाइजेशन को भी ठीक रखता है। हालांकि ध्यान रखें कि कॉफ़ी को बहुत ज़्यादा मात्रा में न पिए। अधिक मात्रा में कॉफ़ी के सेवन से डिहाइड्रेशन, चक्कर आने और सिर दर्द जैसी समस्याएं हो सकती है। इसके अलावा अगर आपको एसिडिटी की समस्या है तो अधिक मात्रा में नींबू के सेवन से आपकी दिक्कत बढ़ सकती है। तो दोस्तों, इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।